पुर्व केबिनेट मंतरी दिक्रम सिंग मजीठिया ने राहूल गंदी के कांग्रेस धक्ष के तौर पर नमंकन भरने पर कांग्रेस के ही एक निता उन्ने वाला द्वरा प्रवारवाद को बढ़ावा देने के अरोपो पर चुबी साद ली तथा मीडिया से बोले जो लोग रोध कर रहे हैं उनसे ही जाकर इसका जवाव पूछा जाए उलेकनी है कि श्रोमनी काली दल बादल में भी किसी समय प्रवारवाद कांग्रेस के खिलाफ एक बड़ा मुद्दा हुआ करता था लेकिन अब काली दल में भी नए टीम में दिग संजे सिंग पर किये मानहिन के केस में माननी अदालत में पहुचे हुए थे मैं कोट चे आया है नाल मैं अज तोनों एवी दसना चोना कि अशीज खतान जेड़े आम आदमी पार्टी दे बड़े सीनियर स्पोक्स पर्सन भी आया और ओ दिली कमिशन चोनानों कैबनेट रहंक दा ओदा भी दिता है डाइलाउग कमिशन दे चेर्मेन है तुसी हरान हो जोंगे कि ओना दी वकालत करना से हाई कोट कोण आया कांग्रेस दे सीनियर स्पोक्स पर्सन थोटे एक्स मेंबर पार्लेमेंट मुनीश दिवारी जी एठीक है कि मुनीश दिवारी जी कहएं के मैं वकील है मैं किसे कोल भी जा सकता मगर जेड़ी मैच फिक्सिंग हो रही ह आम आदमी पार्टी ते कांग्रेस दे विजकार ओ प्रेजिडेंट एलेक्शन चे भी एक्सपोज होई ओ सुखपाल खेरे दे केस चे भी एक्सपोज होई ते ओ अशीज खेतान दे केसां चे भी एक्सपोज हो रही है पार्टी में भी चाते थे यह एलेवेशन होई मगर शैद राहूल गांदी जी त्यार नहीं थे आज उनको पता लगा है कि वो त्यार हो गए है तो उनको इस चीज की बढ़ाई है चाहे होए तो बड़े देर आए दुरुस्ता है मगर मैं एक उपोजिशन पार्टी के रूप से सिर्फ उनको बढ़ाई देना चाहूंगा बाकि हमको तो उपोजिशन पार्टी को खुशी है क्योंकि जब जब राहूल गांदी को जगा एलिवेशन होई या प्रायर्टी मिली है उदर एरिये में से आपने रिजल्ट भी लुद्याना से जागरती लेहर के लिए कुलबीर राही के साथ रजंदर अरोडा की रिपोर्ट